वेलकम टू जीनियस मेंटर्स हेलो बच्चो पार्ट वन हमने इस चेप्टर का खतम किया था जब हम एट्थ क्लास की शोशल एन पॉलिटिकल लाइफ की बात कर रहे थे इसका पार्ट वन यानि फर्स चेप्टर का हमने पहला पेज जो था वो समझा था और वो बहुत अच्छे से समझने कोशिश की थी और इसी आशा के साथ कि आपको वो चीज अच्छे से समझ में आई होगी हम उससे थोड़ा सा आगे चलेंगे आज के लेक्चर में तो हम क्या पढ़ रहे थे आपको पता है 8th Class Social and Political Life Part 3 कौन सा पहला चैप्टर पहले चैप्टर के अंदर दो हेडिंग मैंने बताई थी आपको एक तो वाई ड़ज अ कंट्री नीड़ से कॉंस्टिटूशन एक कंट्री को तो constitution की जरुरत क्यों पढ़ती है अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि यह constitution है क्या यह आपको समझ में आऊगा कि constitution है क्या आज हम पढ़ेंगे हमें constitution की जरुरत क्यों पढ़ती है और उसके बाद आने वाले lecture में हम इसके कुछ key features भी देखेंगे तो हमारा जो चैप्टर है इंडियन कॉंस्टिटूशन इसी को हम अच्छे से समझने कोशिश करेंगे कॉंस्टिटूशन तो आपने समझा अब हम आज हम जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे why does a country need a constitution किसी भी कंट्री को constitution की ज़रूर्थ क्यों पढ़ती है तो constitution क्या था थोड़ा सा recap अगर हम constitution को समझने कोशिश करें हैं तो constitution क्या था कोई बताएगा बिल्कुल आप सभी के दिमाग में अभी तक तो आ गया होगा constitution क्या था कि जब हमने modern countries की बात की modern countries की जब हम बात कर रहे हैं modern countries में क्या होता है उनके कुछ constitutive rules होंगे बिल्कुल होंगे हमने पढ़ा था कि हर society के कुछ constitutive rules होते हैं तो इसके भी constitutive rules होंगे होंगे लेकिन जब हम modern society की बात करते हैं ये rules वो लोग consensus से बनाते हैं यानि आपसी सहमती से बनाएंगे बिल्कुल बनाएंगे consensus से बनाएंगे और ये आपसी सहमती से बनाएंगे बिल्कुल बनाएंगे और जब आप से सहमती से बनाएंगे जब हम modern societies की बात कर रहे हैं modern countries की बात कर रहे हैं तो इनको ये written form में ले लेतेँ हैं यानि इन सब को ये लिख लेते हैं return form में लिख लेंगे और ये return form में अपने क्या लिख रहे हैं Constitutive Rules को और यही Constitutive Rules उस country के लिए किस चीज़ का काम करेंगे वहां के लिए fundamental law का काम करेंगे fundamental law का काम करेंगे और यही जब fundamental law लिखे वे रूप में हो किसी एक book में किसी एक book में compiled हो तो हम उसे क्या बोल देंगे उसे हम constitution बोल देंगे क्या बोलेंगे उसे हम constitution बोलेंगे हमने पिछली क्लास में यही पढ़ा थे कि हर सोसाइटी के अपने कुछ constitutive rules होते हैं जैसे हर game के होते हैं और वही constitutive rules जब modern countries की बात करते हैं उनको वो लिख लेते हैं क्या लिखते हैं उसमें अपने constitutive rules यानि कि अपने fundamental rules अपने fundamental rules यानि कि ये चीज़ आपको समझ में आई इसी के साथ एक छोटा सा concept जो हमारी book में नहीं है उसको समझने की कोशिश करते हैं ठीक है जो हमारी book में नहीं है उसके साथ साथ हम कुछ एक चीज़ें जो extra हैं हलकी full की discuss करते चलें ठीक है जो आपके general knowledge कोई बढ़ाएगा जैसे मैंने बोला कि सभी ने अपने constitutive rules constitutive rules इन सब को लिख लिया return form में एक book में compile कर लिया एक book में हमने लिख लिया इसको और जब हमने इसको book में लिख लिया तो इसको आपने क्या बोला constitution बोला अब बच्चों मेरे एक question आप से क्या कोई ऐसी भी society हो सकती है जिसके आपने कोई rule ना हो एक छोटा सा question है कि क्या ऐसी कोई society होगी जिसका कोई अपना rule ना हो अपने constitutive या फिर अपने basic rule ना हो fundamental rules ना हो तो आप भी सोचके बोलेंगे कि नहीं ऐसा होना थोड़ी सी possibility कम दिखाए देती है कि इस तरह की possibility हमें बहुत कम दिखाए देती है कि कोई ऐसी society हो जिसमें उसके खुद के constitutive rules ना हो किने किनी भी rules की वजए से वापस में तो बंदे होंगे तो उन rules को हम वहां के constitutive rules बोल सकते हैं ये तो जरूरी है कि वहां पे constitutive rules होंगे किसी भी society के exist करने के लिए वहां के कुछ rules होने बहुत जरूरी है तब ही तो हम पता कर पाएंगे कि ये society है उस society के पहचान कैसे होगी उसके rules से होगी तो हर society में ये rules होना बहुत जरूरी है लेकिन हर society में ये जरूरी नहीं है कि वो written form में हो हर सोसाइटी में ये जरूरी नहीं है कि वो return form में हो जैसे आमने पिछले उसमें discuss किया था कि जब बड़ी सोसाइटी वायती है तो वो लिख लेती है लेकिन छोटी सोसाइटी में नहीं लिखते है modern countries में लिख लेते है लेकिन आज भी बहुत सारी countries ऐसी है यहाँ पर उन्होंने अपने constitution को नहीं लिखा है constitution को नहीं लिखा है का इसका मतलब यह नहीं होता है कि वहाँ पर कोई rule है ही नहीं जैसा अब आमने समझा rules हैं लिखे हुए हैं कि नहीं लिखे हुए हैं इस पर depends जैसे British या फिर Britain की अगर हम बात करें तो ब्रिटेन में, ब्रिटेन की अगर मैं बात करूँ, तो ब्रिटेन में क्या हो रखाए? ब्रिटेन ने अपनी कोई ऐसी बुक बनाई ही नहीं, ऐसी कोई भी बुक बनाई ही नहीं, जिसमें उन्होंने अपने रूल लिखे हूँ, ऐसी कोई बुक बनाई ही नहीं, तो क्या हम कह सकते हैं, वहाँ पे constitution written है, तो हम कहेंगे नहीं, जब मैं constitution की बात करता हूँ, तो constitution compiled है किनी भी laws का, जो उसके society के laws हैं, उनको compile करके हमने एक बुक फॉर्म में रख दिया, एक बुक की फॉर्म में रख दिया, तो constitution हो गया, कौन सा? written constitution हो गया, लेकिन अगर हम उसे compile नहीं कर पाए, रूल तो है society के, लेकिन compile नहीं किये, तो हम उसे बोलेंगे, non-written constitution, क्या बोलेंगे, non-written constitution, clear है, तो ये कभी मत समझना कि जहां पर non-written constitution हम वाँ कोई rule ही नहीं है, rule है, बस उन्हें एक बुक में नहीं लिखा गया, एक बुक में compile नहीं किया गया है, clear है, इतनी चीज़ समझना, इसी चीज़ को थोड़ा सा और explain करूंगे, जब हम आज के chapter को हम करेंगे, इतनी चीज आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है, तो ये आपको समझ में आया होगा कि constitution दो टाइप के हो सकते है, return, non-written, return है, लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ है, return है, un-written है, कोई बात है, लेकिन दोनों टाइप के हो सकते हैं, लेकिन ऐसी कोई society नहीं हो सकते है, जहां पर rule ही न रखने हैं तो सबसे पहली बात कि किसी भी कंट्री को समंझा पर्ट şeyi करें गें आज यह पूरा नहीं समझने कोशिश करेंगे, कम से कम 2 point हम इसके समझेंगे ठीक है? तो जितना हम समझ पाएंगे, आज की class में उतना समझेंगे नहीं तो फिर आगया वाली class में आने वाली next class होगी, उसमें बागी जो बचाओ उसको समझने कोशिश करेंगे तो आज देखते हैं क्या-क्याम समन सकते हैं इसमें से कि हमारा question आपको दिमाग में रखना है कि आज हम किसले पढ़ रहे हैं इस chapter को आपको दिमाग में एक ही question होना आशीये कि हमें किसी भी country में constitution की ज़रूरत किऊं पढ़ती है इस question को दिमाग में रखो और यही question आपको हर page पर मैंने लिख भी दिया है आपको इस side में question लिखावा मिलेगा जहां पर भी आप भूल जाएं कि हम क्या पढ़ रहे हैं मैंने हर page पर इस side में लिखा हुआ ठीक है यहां पर यहां लिखा है तो यहां नहीं लिखा है कि हमारा जो constitution लिखा था वो किस ने लिखा था question आयता है कि लिखा constitution लिखो कौन कौन लिखेगा constitution तो उसको लिखने के लिए एक constituent assembly बनती है क्या बनती है? constituent assembly तो constituent assembly का काम क्या होता है? constitution को लिखना क्या बनी? constituent assembly बने और यह जो फोटो देख रहे हैं यह Constituent Assembly का यह है जिसको प्रधान मंत्री जो हमारे पहले प्रधान मंत्री थे पंडित जवारलाल नेरू वो अड्रेस कर रहे है यह क्या है Constituent Assembly एका क्या काम है Constitution को लिखना अब जब मैंने बोला कि कई जगह पर Constitution लिखा गया है कहीं नहीं लिखा गया है तो जहां लिखा गया है तो क्या वहाँ कांस्ट्यूईंट assembly करती है तो जहां पर भी लिखा गया है वहां constituent assembly नहीं बनी होगी और जहां नहीं लिखा गया है तो आप बड़े आराम से कह सकते हो कि वहां constituent assembly बनी ही नहीं होगी इसलिए वहां लिखा नहीं है क्लिर है इसलिए मैंने बोला था उस point को हम थोड़ा सा आगया एक इलाबरेट करेंगे यह चीज़ समझ में constituent assembly का काम क्या होता है लिखने का तो हमने कल last में question पर छोड़ा था कि कौन लिखता है constitution तो आपको आज समझ में कि constituent assembly बनती है इस बहुत सारे member होते हैं जो बैठके decide करते हैं कि हमें उसमें क्या क्या लिखना है वो क्या decide कर रहे हैं कि हमारी society के rules क्या है उसके हिसाब से हम एक common rule बनाएंगे तो सारे बैठके discuss करेंगे कि हमारी society को ये चाहिए तो ये वाला rule डालेंगे हमारी society की ये इच्छा है तो हम ये वाला rule डालेंगे तो society को rules को ध्यान में रखते हुए और हमारी need को हमारी country की need को ध्यान में रखते हुए हम क्या बनाते हैं? Constitution बनाते हैं और कौन बनाएगा? कौन लिखेगा? तो Constituent Assembly लिखेगी clear है? इतना background आपको पता होना चीए अब हम इसको पढ़ते हैं इतनी चीज़े पता हैं अब हम इसे पढ़ेंगे इसे पढ़ने कोशिश करते हैं तो in 1934 कब की बाद चल रही है? 1934 1934 में क्या था? क्या भारत आजाद था उस टाइम पे? नहीं, भारत कब आजाद हुआ? ये date तो आपको याद होगी 15 अगस्त 1947 ठीक है? तो 1934 उस टाइम पे भारत आजाद नहीं था तो यहाँ पे कौन राजगर रहा था? ब्रेटिश अर्स थे ब्रेटिश अर्स थे जो इंडिया के उपर राज कर रहे थे इंडिया एक कॉलोनी थी उस टाइम पे तो यतना चीज़ आपको पता होनी चीए अब 1934 की जब हम बात कर रहे हैं जब हमारे उपर किसका राज था? ब्रेटिश अर्स का राज था ब्रेटिश अर्स की राज था उस टाइम पे क्या हुआ? नेशनल कॉंग्रेस इंडियान नेशनल कॉंग्रेस ये उस टाइम पे पॉलिटिकल पार्टी होती थी जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी इंडिया की तरफ सी जो थी इंडियान नेशनल कॉंग्रेस तो इंडियान नेशनल कॉंग्रेस ने क्या किया है 1934 में? इन्होंने बोला they made demand for उन्होंने डिमांड की किस चीज की constituent assembly की अब national congress इंडिया national congress क्यों demand करेगी constituent assembly की अब ही हमने जाना कि constituent assembly क्यों चाहिए यानि इनकी demand क्या थी कि हम अपना constitution अपने लिए लिखेंगे तो उन्होंने क्या demand किया लिखने के लिए उन्होंने demand की किस चीज की constituent assembly की किस से demand करेंगे Britishers से समझ में आया क्यों demand की क्योंकि constitution को लिखने का काम कौन करेगा यह constituent assembly करेगी यह constituent assembly करेगी तो कब से शुरुआ तो इसकी demand की 1934 में सबसे पहली बार Congress ने बोला कि हमें constitution constitution assembly चाहिए हमारे पर राज करें Britishers लेकिन हमने जाके बोल दिया कि हमें तो constituent assembly चीए हमें अपना समीधान चीए हम तुम्हारे rules के हिसाब से क्यों चले हमारी society की need कुछ और है इंडिया की society की need कुछ और है इंडिया की society के आदर्श ideals कुछ और है तो हम इंडिया की society के हिसाब से constitution बनाएंगे इंडिया का और उसको बनाने के लिए हमें चाहिए constituent assembly तो यह क्या किया Indian National Congress ने डिमांड रखी की constituent assembly की कब during second world war कब रखी 1934 में और उसके बाद अगर हम पढ़ते हैं during second world war second world war के दोरान क्या होगा उसके बाद आपको पता है second world war 1938-39 के असपास आपका second world war शुरू हुआ तो क्या हुआ second world war के time पर क्या होगा during second world war this assertion for an independent constituent assembly यह जो assertion उनका तुप है assertion क्या होता है assertion को ध्यान रखना कि forcefully forcefully अपनी बात को मनमाना forcefully किसी बात को कहना forcefully किसी भी बात को कहना बल देके किसी भी बात को कहना होता है assertion तो इन्होंने world war के दौरान इन्होंने देखा अच्छा, बृतेन वाले तो लड़ाई में बिजी हो गए हैं, तब इस टाइम पे इन्होंने भी बोला कि ठीक है, अब हम और ज्यादा जोर दे देते हैं, इसके डिमांड पर, किसके डिमांड पर, कॉंस्टिटुएंट एसेंबली की, तो इन्हों इन्डिपेंडेंटली काम करेगी, तुम्हारा इसमें कोई इंट्रिफेरेंस नहीं होगा, तुम लोग इसमें डिस्टर्ब नहीं करोगे, हम अपनी सोसाइटी के लिए, अपने हिसाब से, अपनी सोसाइटी के हिसाब से रूल बनाएंगे, तो इन्होंने सेकेंड वर्ड में उसके डिमांड की, जो की बनी होगी सिरफ और सिरफ इंडियन से, और इसी डिमांड को अगर हम देखें, इसी डिमांड ने, क्या लिखा हुआ है, गेंड मोमेंटम, इसी डिमांड ने क्या किया है, गती पकड़ी, स्पीड पकड़ी, कि हाँ भी हम और ज़्यादा जल् रखना शुरू कर दिया कि हमें Constituent Assembly चीए और अगर हम देखें तो उनकी वो जो रिक्वेस्ट थी उनकी जो वो डिमांड थी वो डिमांड कब जाके पूरी हुई हमें वो डिमांड कब जाके पूरी हुई दिखाए जरती है December 1946 में जब हम देखे नवंबर 1946 में हमारी Constituent Assembly बन गयी थी उसकी जो पहली मीटिंग होती है वो मीटिंग होती है December 1946 में ये डेट भी आपको पता होनी चीए हमारी जो constituent Assembly जो है इसकी जो पहली मीटिंग हुई थी वह इती नौ December 1946 को 9 9 December 1946 को, 9 December 1946 को इनकी पहली मीटिंग हुई है, और ये मीटिंग कब तक चली है, जब तक इन्होंने लास्ट में Constitution को sign नहीं कर दिया, बनाके Constitution को sign किया, कब sign हुआ है Constitution, Constitution हमारा sign हुआ 24th January 1950, इस दिन सभी ने इसके उपर sign कर दिया, 9 जनवरी से जो कहानी शुरूई, 24 जनवरी 1950 पर जाके खतम हुई, हमारे Constitution को बनने में कितना टाइम लगा, तो ये टाइम भी आपको पता होना चाहिए, हमें लगे 2 साल, 11 महिने, 18 दिन, ये हमें इसको बनने में लगा, ठीक है, इतनी चीज़े, हमें इस किताब से अलावा पता होनी चाहिए, ठीक है, यहाँ चलते हैं अभी, तो convene का मतलब क्या होता है, convene मतलब किसी को भी आयोजित कराना, ठीक है, किसी भी, अगर हम कहीं, meeting को आयोजित करवाना, meeting रखवाना, बैठक बुलाना, meeting करवाना, वो होता है convene, तो यह हमारी जो constituent assembly थी, इसकी first meeting को हुई, December 1946 में, और इसका page आप देख सकते हैं, constituent assembly का यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, December 1946 से, November 1949 तक, इन्होंने, अगर हम कहें, draft constitution प्रिपेर किया था, independent India के लिए, draft constitution कब, अगर हम देखें, November 1949 तक, इन्होंने, एक draft constitution, प्रिपेर कर लिया था, और उसी को हमने final करके, फिर हमने sign कर दिया, January 1950 में, ठीक है, एक 26, November 1949 का भी इसमें, बड़ा हेमियत है, वो जब time आएगा, हम उसके बारे में भी discuss करें, ठीक है, अभी आपको सिरफ इतना पता होना चाहिए, जो इसमें लिखा है, इस से आदा करेंगे, तो आप overload हो जाएंगे, overload अभी नहीं होना है, धीरे धीरे हम चीजों को सीखते चलेंगे, independent India के लिए, constitution का draft रख दिया, उन्होंने, ठीक है, free to shape their destiny, at last, after 150 years of British rule, the members, यहां तक पढ़ते हैं पहले, free to shape their destiny, at last, after 150 years of British rule, अब free थे, जब हमारा constitution लिखा गया, इसका लोग क्या है, अब हम अपनी किस्मत खुद लिख सकते थे, कब? 1500 साल के British राज के बाद, अब India अपनी किस्मत खुद बनाने वाला था, अपनी सोसाइटी के, अपने rules खुद बनाने वाला था, और उस rules constitution में लिखने वाला था, यहां पे हम आजाद हुए, इन rules को एक constitution में डालने के लिए, after 150 years of British rule, the members of constituent assembly approached this task with great idealism, जो members थे, constituent assembly के, उन्होंने इस task को पूरा किया, with great idealism, क्या होता idealism? आदर्श वाद के साथ, बड़े आदर्शों के साथ, हमारे इस constitution को पूरा किया, क्या आदर्श थे, उसको हमारे features में हमें अलग से दिखाए देंगे, जब हम features पढ़ेंगे, तो हमें पता लगेगा, कि हमारी constituent assembly के क्या आदर्श थे, क्या ideals थे, जिसको लेके वो चले, और हमारे constitution में वो क्या-क्या feature डाले, उनको हम पढ़ेंगे, आने वाले lectures में, आने वाले हम देखेंगे, इसी chapter में, आने वाले lectures में, ठीक, that the freedom struggle had helped produce, या दर्श उन्हें मिले कहां से, उन्होंने सीखा, Britishers के अंडर रहके, कि हमारी society को क्या चाहिए, एक आजाद society कैसे अच्छी रह पाएगी, जो इतने सालों से Britishers के अंडर रहें, दुख जेलते रहें, उन्हें अब आजादी में क्या-क्या चाहिए, जी सके, खुश रह सके, तो उसके लिए क्या-क्या ideals होने चीए, वो सब हमें कहां से मिले, हम Britishers के साथ रहें, जैसे उन्होंने दवाना शुरू किया, तो हमने सीखना शुरू किया, कि नहीं, ये गलत है, हमें ये नहीं करना, हम उनको देखते रहें, और उनकी गलतियों से सीखते रहें, कि ये गलत है, ये हमें नहीं करना, तो हमें क्या करना है हमें सही करना है तो वो सही चीजें इनको एक तरह से हम कहें कि इनको ढालती रही उस तरह से एक आदर्श वादी बनाती है और वही आदर्श हमारे Constitution में भी जलगते हैं और उन्ही को हम सीखेंगे You will read more about the work of Constituent Assembly later in the chapter इस Constituent Assembly के work के बारे मैं बाद में पढ़ेंगे इस chapter में The photo alongside shows Prime Minister जवालाल नहरू addressing Constituent Assembly यह जवालाल नहरू है जो इसको Constituent Assembly को address कर रहे हैं ठीक है किताब साथ लेके बैठनी है ध्यान रखना इस चीज़ का जो जो चीज़ बोल रहा हूँ आप अलग से किताब में लिख सकते हैं ठीक है? Line by line पढ़ाने का मेरा purpose यही है जो मैं बोल रहा हूँ आपको वो चीज़ बोल नहीं है और जब मैं बोल रहा हूँ आप उसे repeat करेंगे उससे दो पाइदाए पहला तो आपकी जो pronunciation उस word को कैसे बोलते हैं वो ठीक हो जाएगी दूसरा आप उसको अच्छे से सीख पाएँ आप उसको अपने अंदर उतार पाएँ यह जो चीज़े लिखी है तो इनको लिखते रहना और इनको अपनी बुक साथ में रखना और साथ में मेरे साथ साथ बोलते रहना ठीक है तो इससी सबसे हम आगे चलते हैं यह आपको समझ में आया किस फोटो का क्या रीजन था और यह हमें हमारी constitution के बारे हम बताया कि किस ने लिखा किस ने लिखा constitution यह चीज़े हमने यहां फे डिस्कस की अब हम आगे चलते हैं और यह जो हमारा जो आगला जो paragraph आपकी chapter का उसको हम open करते हैं और उसके बाद देखते हैं किसमें क्या क्या लिखा ठीक है क्योशन क्या हमारा बूलना नहीं है question को question हमारा रहेगा why does a country needs a constitution किसी भी country को constitution क्यों चाहिए यह question है और यह question आपको अगले lecture तक परिशान करेगा इस question को भूलना नहीं है कुछ portion इसका हम आज करेंगे कुछ portion next lecture में करेंगे और यह आपको परिशान करता रहेगा ठीक है next lecture तक लेकिन जब हमारा चैप्टर खतम हो जाएगा तब आपको इस question का जवाब अपने आप मिल जाएगा कि हमें क्यों चाहिए वो सारे रीजन्स आपके सामने होंगे और आप इसका जवाब मेरे बताने से पहले खुद दे पाले तो समझते हैं सबसे पहले कि टुडे मोस्ट कंट्रीज इन दी वर्ल्ड हैवर कॉंस्टिटूशन है कि मोस्ट कंट्रीज ज्यादा तर कंट्रीज आज के टाइम अगर हम आज की बात देखें ज्यादातर कंट्रीज के पास अपना एक कॉंस्टिटूशन है ठीक है कॉंस्टिटूशन है यहाँ पर किसकी बात कर रहे है रिटन कॉंस्टिटूशन की बात कर रहे है कि ज्यादातर कंट्रीज के पास आज अपना एक रिटन का मतलब क्या हुआ लोकतंत्रिक countries जहां पर लोकतंत्र चलता है जहां democracy चलती है while all democratic countries are likely to have a constitution it is not necessary यह जरूरी नहीं है that all countries that have a constitution are democratic that all countries सभी countries जिनके पास constitution है वो democratic है यह जरूरी नहीं तो दो चीज़े ध्यान रखना कि पहला तो इसने बोला कि ज्यादातर country यों के पास constitution है लेकिन दूसरे बात करता है जब जहां पर democracy है जो democratic countries है democratic countries में क्या बोला कि यहां पर बोल रहा है कि जब कि ज्यादातर democratic countries में जहां जहां democracy चलती है लोग कंत्र जहां चलता है ऐसी country में ज्यादातर में तो constitution है ठीक है maximum में constitution है लेकिन यह जरूरी नहीं है कि जहां constitution है? वहाँ democracy भी है clear है? कुछ ऐसी भी countrys हो सकती है जहां पर monarchy चलती हो monarchy मतलब raja का राज चलता हो एक आदमी का राज चलता हो constitution वहाँ भी हो सकता है written constitution वहाँ भी हो सकता है जरूरी नहीं है किसी democracy में ही एक constitution हो clear है? इसका मतलब यह है ठीक है एक्जाम्पल्स भी देखेंगे हम नेपाल का एक्जाम्पल हमने इस बुक में लिया हुआ बड़े अच्छे तरीके से उसको समझने की कोशिश करेंगे नेपाल जो पहले मोनार्की था तब भी उसके पास constitution था बाद में democracy में convert हुआ तब भी उसके पास constitution है ठीक है तो वो दोने एक्जाम्पल इसके हम देखने वाले है तो इसके हम यहां से आगे पड़ते हैं the constitution serves several purposes constitution बहुत सारे purposes को पूरा करता है ठीक है serves मतलब काम पूरा करना है ठीक है तो several purposes बहुत सारे purposes को पूरा करता है क्या क्या purposes हैं अब क्यों चनाता है हमारा कि why does a country need constitution तो constitution के purpose क्या है वो ही तो हमारी जरूरत है जब हमें पता लग जाएगा कि constitution क्या क्या कर सकता है तो हमें पता लग जाएगा कि हमारी country को constitution क्यों चीए तो constitution क्या क्या कर सकता है constitution के क्या क्या purpose है तो सबसे पहला point, underline कर लेना इसको, underline कर लेना कि first purpose क्या है इसका, ठीक है, इसको आप underline करोगे, इसका first purpose आप underline कर लेना और यह आपको पता होना चाहिए, first purpose क्या है, it lays out certain ideals, कि ये वहाँ के आदर्शों को इसमें लिख अपने अंदर समेटे हुए, आदर्श, society के क्या आदर्श हैं, हमने शुरुवात यहीं से की थी, अगर आपको ध्यान हो कि किसी society के rules कहां पता लगेंगे, हर society के अलग-अलग होते हैं, society change होते ही, rules change हो जाते हैं, ऐसे ही, जब modern countries की बात की थी, वो rules कहां लिखे हुए हैं, वो rules हमने constitution में लिखती हैं, वो rules हैं क्या basically, वो rules हमें society के बारे में बताते हैं, कि वो society कैसी है, वो society के ideals के बारे में बताते हैं, society के आदर्शों के बारे में बताते हैं, कि वो society कैसी है clear इतनी चीज़ तो ये पहला purpose क्या हुआ कि it lays out certain ideals that form the basis of that country that we as citizens aspire to live in aspire का क्या meaning होता है aspire का meaning क्या होता है इच्छा या फिर महत्व का अंक्षा क्या मतलब होता है इच्छा, aspire कि वहाँ के जो citizen है जिस जैसी area में रहना चाते है ठीक है उस country को वैसा बनाते हैं वो आदर्ष कि वहाँ के citizen जैसा चाते है जैसी उनकी इच्छा है और कहां से पता लएगा हमें first purposes का यही है constitution का कि ये constitution उन आदर्षों को लिखता है जिन आदर्षों की कलपना जिन आदर्षों की महतु कांख्षा जिन आदर्षों की इच्छा वहाँ के citizen करते हैं कि हमारा country ऐसा होना चीए हमारा country ऐसा होना चीए और हम ऐसे country में रहेंगे तो ये society के rules है मैंने आपको समझाया था कि ये society के rules ही होते है जो हमने constitution में लिख दिये है ये यहां की लोगों की इच्छाएं होती है जो हमने constitution में लिख दिये है तो constitution पढ़के क्या मैं बता सकता हूँ कि society की क्या क्या इच्छा है society की क्या क्या needs है बिल्कुल बता सकता हूँ society के क्या-क्या आदर्स हैं क्या आइडियल्स हैं मैं बता सकता हूँ बिल्कुल बता सकता हूँ तो पहला purpose तो constitution का यही है क्या है? पहला purpose तो यही है कि यह society के आइडियल्स को बताता है कि वो क्या आइडियल्स हैं वो क्या आदर्श हैं जो वहां के citizens चाहते हैं कि उस country में क्या-क्या होना चाहिए कैसे rules होने चाहिए clear यह चीज बिल्कुल आपको समझ में आई हो यह इसी को दूसरे तरीके से देखें और put another way दूसरे तरीके से देखें constitution tells us what the fundamental nature of our society is अगर मुझे society के यह पता लग जाएं कि यह सारे ideals है society में यह सब चीए किसी society में बोले हमें democracy चीए society बोलती हमें right to equality चीए ठीक है यह उसके आदर्श है कि हमको सब को बराबरी से देखना है ठीक है तो यह society के ideals हैं constitution से पता लग रहे हैं तो क्या मैं यह नहीं कह सकता कि मुझे society का fundamental nature पता लग रहा है essential nature जो basic nature वो पता लग जा रहा है कि यहां कि society कैसी होगी बिल्कुल पता लग जाएगा तो हम इसको दो बातों दो तरीके से कह सकते हैं पहला कि तो यह जो इसका purpose है constitution का कि पहला तो यह दिखाता है कि जो country के जो citizens हैं उनके ideals क्या है उनके आदर्स क्या है पहला तो यह बताती है दूसरा दूसरा यह बताता है कि उस society का fundamental nature क्या है फंडामेंटल नेचर क्या है फंडामेंटल यानि कि basic nature क्या है ठीक है जिसको हिंदी में मौलिक भी बोलते हैं मौलिक मूल basic ठीक है तो basic nature क्या है वो भी हमारा society का क्या है यह हमें constitution से पता लगता है उसके आगे a country is usually made up of different communities एक country जो है ज्यादा मल अगर हम देखें जनरली क्या होती है अलग अलग communities को मिलके बनी होती है एक country में ठीक है एक country में आपको बहुत सारी communities दिख जाती है of people who share certain beliefs but may not necessarily agree on all issues अलग अलग community के people से मिलके बनी होती है country वहां के लोग आपस में एक दूसरे क्यास कुछ beliefs जो है शेर करते हो मल अब एक common feature हो कि हाँ यह होना चाहिए जरूरी नहीं है कि सारे rules से सारे अगरी कुछ एक पर अगरी हो जाएंगे कुछ एक पर हो सकता है ना हो कुछ एक पर तो agree हो जाएंगे कुछ एक पर हो सकता है ना हो agree तो हम कह सकते है citizens citizens जो भी हमारे rules हैं तो ऐसा तो है नहीं कि सब सब बातों पर agree हो गए क्योंकि अलग-अलग communities के हैं उनके ideals कुछ और होंगे उनके ideals कुछ और होंगे तो वो लोग कुछ एक पर तो commonly आ जाएंगे हाँ हम इससे agree हैं लेकिन कुछ एक से agree नहीं करते हैं अलग-अलग communities के लोग एक उसमें कैसे रहें तो constitution आएगा और यहां मदद करेगा क्या बोलेगा constitution यह क्या करेगा set of rules कुछ बनाएगा जो जिसके उपर वहां पर रहने वाले ठीक है set of rules and principles that all person in a country can agree upon as the basis of the way in which they want to the country to be governed constitution क्या करेगा यहां पर अलग-अलग communities तो क्या करेगा constitution यहां पर help करेगा कुछ ऐसे set of rules बनाएगा कुछ ऐसे set of rules लेके आएगा जिससे वहां के सारे लोग आपस में agree करेंगे कि हमारे country को हमारे country के उपर इस तरह का साशन होना चाहिए हमारी country के उपर इस तरह का साशन होना चाहिए जिससे हमारी ये need भी पूरी हो जाएगी ये need भी पूरी हो जाएगी ये क्या करेगा constitution हमें common set of rules देता है क्या देता है common set of rules common set of rules देगा common principles देगा जिसमें जितने भी country के लोग हैं वो सब agree हो जाएंगे वो सब agree हो जाएंगे कि हाँ हमारी country के उपर इस तरीके से session चलना चीए जैसे कई जगाए पर लोग agree है कि हमारे यहां राजा होना चीए लेकिन इंडिया इस बात पर agree है कि यहां पर democracy होनी चीए लोग तंत्र होना चीए कि लोग अपने representative को खुद चुने लोग खुद ही vote डाले यह इंडिया के लोग agree हुए इसलिए democracy इंडिया में आई clear है यह चीज़ आपको समझनी है कि जब तक लोग agree नहीं होंगे तब तक उस constitution में लिखे हुए rule का कोई फैदा नहीं है आप society कुछ और चाती है constitution में आपने कुछ और लिख दिया तो दोनों mismatch हो जाएंगे और mismatch होंगे तो कहीं ना कहीं तकरार जरूर होगी कहीं ना कहीं या तो society को बदलना पड़ेगा या उसको बदलना पड़ेगा constitution को क्यों क्योंकि constitution में जो लिखा हुआ वो society को दिखाता है या फिर दूसरे तरीके से कहूं कि society के जो ideals हैं वो हमें constitution में दिखते हैं अब दोनों match नहीं कर रहे तो एक चीज़ को change होना ठीक है तो इसलिए constitution क्या बताता है वहां के ideals बताता है पहला परपज़ा इसका यह ठीक है उसी चीज को इसने explain किया हुआ है तो इसमें this include not only the type of government but also an agreement to certain ideals that I believe the country should uphold तो यह बोल रहा है कि जब country के अलग-अलग communities के लोग आपस में आएंगे किनी set of rules पे commonly वो agree करेंगे कि हाँ यह होना चीज़े तो उसके अंदर दो चीज़े है पहला कि type of government कि government कैसी होनी चीज़े दूसरा सिरफ government ही नहीं उसके अलावा और क्या-क्या अगर हम कहें कि वो others क्या होंगे वो ideals क्या होंगे ज इसके हिसाब से society चलनी चीज़े समझे एक society में अगर हम constitution में देखें तो दो चीज़े पता लगी एक तो type of government कैसी है वहां की क्यों क्योंकि लोग चाते हैं कि वहां पर government ऐसी होनी चीज़े उनके ओपर शाषन इस तरीके से किया जाना चीज़े राजा शाषन करेगा या ल दूसरी चीज़ क्या लिखेंगे कि वहां के आईडियल्स आदर्श जो society के आदर्श हैं वो constitution ठीक है यह दोनों चीज़े मैच करनी चीज़ें तो क्या हुआ दो चीज़े आपके सामने सामने constitution क्या क्या बता रहा है type of government कि society में type of government क्या होगी country में type of government क्या होगी किस तरह की सरकार होगी दूसरा कि society के आदर्श क्या होंगे वो भी हमारे इस में दो चीज़े हुए ठीक है इनी दोनों चीज़ों के साथ आगे चलते हैं ताकि हमें और अच्छ से समझ में आए अब इसी चीज़ को यही दो चीज़े हम समझेंगे नेपाल के example से let us try and understand what we mean by this जो हमने पढ़ा उससे हम क्या समझते हैं इसको हम understand करते हैं by this through two contrasting situations contrasting situations यानि कि एक दूसरे से opposite situations कि दो अलग-अलग situations हैं बिलकुल opposite situations हैं उससे हम समझते हैं इस चीज़ को ठीक है in the recent history of नेपाल नेपाल की हैं दोनों condition कुछ साल पहले तक अलग conditions थी आज कुछ और conditions हैं एक दूसरे के opposite तो उन दो conditions को compare करेंगे और समझेंगे कि यह जो हमने अभी पढ़ा उसका क्या मिली क्लिर है तो समझने कोशिश करते हैं तो नेपाल अगर हम देखें तो इंडिया के किस साइड में है नौर्थ साइड में मैप देखेंगे यह हमारा last question भी हमारी शायद इस exercise का इस chapter की जो exercise साइज है उसका last question यह भी है कि नेपाल के चारों तरफ इंडिया के कौन कौन से state है यह हमारा question भी है ठीक है उसको भी हम cover करेंगे तो ध्यान रखना भी तो यहां पर नेपाल a country that borders इंडिया और नौर्थ इंडिया के north side में नेपाल country है ठीक है देन उसके बाद अंटिल रिस अबी पिछले कुछ समय तक ही अगर हम देखें नेपाल वाज मोनार्की नेपाल क्या था मोनार्की था मोनार्की क्या होता है मोनार्की क्या होता है जहां पर एक करूलो किंग करूलो किस करूलो किंग करूलो इसको हम बोलते है, Monarchy ठीक है, अपने पास लिखते रहे ना, notes बनते रहे Monarchy, Mono, Mono मतलब single हुता है थीक है, जहाँ पर भी आर्ड़ी आपको दिखाई दे हैं, तो basically वह वहाँ के rule को दिखाते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखना तो मुनार्की की जब मैं बात कर रहा हूँ, तो मुनार्की क्या है, king rule है, या फिर single, एक बंदे का rule है, ठीक है, तो पहले अभी recently तक हम देखें, तो नेपाल में क्या था, king का, यानि कि राजा का शाशन चलता था, किसका, राजा का शाशन चलता था, previous constitution of Nepal, which had been adopted in 1990, 1990 में उन्होंने जो constitution adopt किया था, किनोंने, नेपाल वादोंने, जो constitution adopt किया था, reflected the fact that final authority rested with the king, तो यह हमें कहां से पता लगा, मुनार्की है, वहां के constitution से, उन्होंने कब adopt किया, 1990 में, क्या लिखा, कि जो final authority, वो king के पास है, यानि किसका शाशन है, राजा का, आप भी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा, कि constitution दो चीज़े बताता है, type of government, society के ideals, type of government बताई, मुनार्की थ थी, ठीक है, यहां पर final authority किसके पास है, नेपाल, king के पास है, a people's moment in Nepal, people's moment in Nepal, fought for several decades, लोगों ने वहां पर अंदोलन निकाले, लोगों का अंदोलन moment, ठीक है, यह moment मतलब अंदोलन वहां पर जोग रहे है, people's moment in Nepal, fought for several decades, लेकिन वहां के लोगों के आदर से ना कुछ और ही बताते है, type of government, constitution में तो लिख दी, क्या लिख दी, मुनार्की होनी चीए, king का शाशन होना चीए, लेकिन, society के जो ideals है, society के जो ideals है, society के जो ideals है, society बोल रहे हैं, नहीं, हमें तो democracy चाहिए, क्या बोले है, society, society बोलती है, हमें democracy चाहिए, ठीक है, यही चीज़ हम आगे पढ़ेंगे, मैं आपको थोड़ा सा, तक कि यह sentence clear हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा सा आगे आपको बता रहा है, क्या चीज़े बताए, constitution है, type of government, society के ideals, type of government, society के ideals, दोनों match करने चीज़ें, ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है, society का ideal बोलता है, हमें चीज़ डेमोक्रेसी, लेकिन type of government हमने constitution में क्या लिख दी, मोनार्की, तो कही ना कहीं तकरार होगी, कही ना कहीं लड़ाई होगी, कही ना कहीं किसी को जंडे उठाने पड़ेंगे, तो कौन उठाएगा, citizen उठाएंगे, तो नेपाल के लोगों ने अंदोलन करना शुरू किया, और उन्होंने बोला, कि हम democracy established करके रहेंगे, क्या बोला हम democracy established करेंगे, क्यों, क्योंकि society के ideals हैं, society का आदर्स हैं, कि हमें तो democracy चीज़ ए, society के दिमाग में तो democracy बसा हुआ, उपर क्या चल रहा है, मोनार्की चल रहा है, कैसे मैच होगा, तो constitution और society के आदर्स मैच नहीं कर रहें, और जहां मैच नहीं कर रहें, वहाँ लड़ाई, ठीक है, यह चीज़ समझ में आई, तो 2006 में क्या होगा, they finally succeeded in putting an end to the powers of the king, 2006 में finally, वहाँ के लोगों को जीत मिली, वे सक्सीड हुए, जीते, in putting an end, खतम करने में, किसकी powers of king, king की power को खतम करने में, king की power खतम कर दी आने की, democracy की तरफ कदम बढ़ा लिया, कैसे, क्योंकि society ने अंदोलन करना शुरू किया, कि हमारे आदर्स ये हैं, लेकिन constitution हमारे हिसाब से नहीं है, तो कैसे मान ले इस constitution को, और constitution क्या होता है, जो society के आदर्स को दिखाए, society के ideas को दिखाए, वो दिखाए नहीं रहा था, तो change करना पड़ा, ठीक है, clear है, इतनी चीज़े आपको समझ में आई हूंगी, the people had to write a new constitution to establish Nepal as a democracy, तो वहां के लोगों को अपने ideal को दिखाने के लिए नया constitution लिखना पड़ा, यहां पे नेपाल में democracy को establish करने के लिए, अब society का ideal democracy है, और constitution में भी democracy लिखा गया, अब दोनों के ideals match हो गया, यानि कि वो उस society को दिखा रहा है, अब लड़ाई होने के chances नहीं है ना, the reason that they did not want to continue with the previous constitution, क्या reason था कि वो पिछले constitution के साथ नहीं चला पा रहे थे, हम कहें कि उसके साथ क्यों नहीं continue रखना चाते थे, क्यों, क्योंकि वो उसके ideals को match नहीं करता था, because it did not reflect the ideal of the country, वो उस country के ideals को reflect नहीं कर रहा था constitution, that they want Nepal to be, and that they have fought for. जो नेपाल को बनाना चाते थे, लेकिन नेपाल का constitution कुछ और बोल रहे थे, इसलिए, change करना पूरा, ठीक है, यह चीज़े आपको समझ में आई होगी, तो पहला reason आपको समझ में आया, कि क्या दिखाता है constitution, वहां के ideals, society के ideals, ठीक है ना, अब आगे चलते हैं, और आगे च which changes the, in which a change in the constitutive rule will change the game altogether, जिसमें अगर हम constitutive rule में थोड़ा सा change कर देते हैं, तो पूरा game बदल जाता है, जैसा हम इने, लाट से गेंद मारने को और हाथ से गेंद मारने को, दोनों बताया था, अगर लाट की वज़ाए हाथ से मारने ले अग जया हैं, तो फुटबाल की जग करते ही, जैसे पूरा game चेंज हो जाता है, ऐसे ही नेपाल में, by moving from a monarchy to democratic government, monarchy से democracy की तरफ, ठीक है, monarchy से democracy की तरफ, कहाँ पे, नेपाल में, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, need to change all its constitutive rules, तो उने भी एक society से दूसरी society में कदम रखने के लिए, constitutive rule change करना पड़ेगा, और यह constitutive rule कहाँ है, constitution में है, तो उनको क्या change करना पड़ेगा, constitution change करना पड़ेगा, क्योंकि constitution क्या दिखाता है, society के ideals दिखाता है, एक चीज, दूसरी चीज से कितने अच्छे तरीके से connected है, और यह चीज आपको समझ में, आई होगी मैं आशा करता हूँ, आगे, in order to usher in a new society, ताकि वो नई society में enter कर सके, उसकी तरफ रास्त देख सके, ठीक है, इसी रीजन से नेपाल के जो पीपल है, नेपाल के जो लोग हैं, उन्होंने नया constitution अड़ाप्ट किया for the country in 2015, 2015 में फाइनली नया constitution उनका बनके तयार हुआ और उन्होंने वो अड़ाप्ट किया, जिसमें उन्होंने democracy को अपना लिया, क्यों, क्योंकि society के ideal democracy बोल रहते हैं, तो constitution को भी, यानि कि constitutive rule को भी change होना पड़ेगा, society के needs की, ठीक है, तो हम कह सकते हैं, तो the caption alongside elaborate Nepal's struggle for democracy, caption मतलब जो side में photo लगा हुआ है, आपकी book में side में होगा, मेरे उसमें next page पे, ठीक है, तो आप अपनी book में side में photo देखो, नेपाल के कुछ moments के जो उन्होंने आंदोलन किया, उसका जो photo है, वो आपको दिखाए देगा, कैसे यहां पे लोग सड़कों पे उतराए हैं, कि हमें तो चाहिए democracy, लेके रहेंगे democracy, है ना, क्योंकि इनको तो democracy चाहिए, उपर, मुनार की है, ऐसे देखो, कैसे हैं, पूरे मलब भीर लगा के, रोडों पे उतराए हैं, नहीं, हमें तो चाहिए democracy, हमारा ideal democracy है, और इसी क की ही कहानी इहां पर लिखिए है कि ये ही नेपाल की कानि इज्वाणने समझी हो for democracy ठीक है ना बहुत सारे उन्होंने struggle देखे लोगों के struggle देखे democracy के लिए नेपाल ने there was a people struggle in 1990 1990 में भी ऐसा struggle हुआ था जिसकी वज़े से उस टाइम पर उन्होंने democracy established की थी democracy established की थी जो 12 साल तक चली 12 12 साल तक चली लेकिन 2002 में अगर हम देखें तो 2001 या दो के आसपास अगर आप नेपाल की हिस्ट्री पढ़ने की कोशिश करें वहां पर मासेकर हुआ था मासेकर यानि की सामुहिक अध्याकान जिसे हम कह सकते हैं बहुत सारे लोगों को मारा गया था जिसमें वहां का जो निपाल के king थे उसे भी मार दिया गया था उसके परिवार वालों को मार दिया था कि 2001 दो के आसपास तो उस टाइम पे उसकी जगह पे जो king बने king ज्यानेंद्र king ज्यानेंद्र घर्म देखेंं तो इन्होंने क्या किया इन्होंने बोला कि यहां पे माविस्ट बहुत ज़दा आ गए हैं माविस्ट बहुत ज़दा हो गए और इसकी से क्या बोल रहे हैं हमें थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा अब सरकार से पाउर छीन के राजा के हाथ में आने चाहे यानि कि ये क्या करेगा मोनार की establish करने की कोशिश करेगा राजा क्या करेगा मोनार की establish करने की कोशिश करेगा यहां पर लेकिन वहां के लोगों को तो democracy चीज़ ये मोनारकी की तरफ जा रहा है लोग डेमोक्राइसी की तरफ जा रहे हैं तो लोग क्या करेंगे फिर से सड़कों पर आ जाएंगे लोग क्या करेंगे अगर हम देखें अगर हम देखें तो किंग ने फाइनली 2005 तक मोनार्की एस्टेबलिश कर दी लेकिन उसके बाद लोगों को पसंद आएगा नहीं तो लोग क्या करेंगे नौंबर में अगर हम देखें तो माविस्ट ने वहाँ के लोगों के साथ और पार्टी के साथ मिलके उन्होंने क्या कि ुक्राइखें कि स्काइखेंएग इसमें बेसिकली इन्होंने बात की और इन्होंने बात की और पबिक को मनाया कि लिए और यहां से फिर से सटकों और जाए और यहां पर प्र फाइनली यह किंग मान जाता है कि हाँ ठीक है मैं डेमोक्रेसी दे देता हूं और यह दुबारा से पारलियमेंट को रिस्टोर कर देता है और उसके बाद 2015 में फाइनली यह अपना कॉंस्टिटूशन नया एडॉप्ट कर लेते हैं शुरुवात 2008 से 6 और 2008 से शुरू हो गई है वहाँ पे इन्होंने ड्राफ्ट कॉंस्टिटूशन वगरा बना लिया है कि हम डेमोक्रेसी की तरफ चलेंगे और फाइनली अपने कॉंस्टिटूशन को 2015 में इन्होंने क्या चाहिए क्यों चाहिए कि कॉंस्टिटूशन वहां के सुसाइटी के आइडियल्स को दिखाता है ठीक है जैसा हमने नेपाल के उससे पड़ा और आइडियल्स में भी अगर हम देखें उसी आइडियल के हिसाब से आपकी टाइप आफ गवर्मेंट होनी चाहिए और वह में मैच मैचिंग होना क्योंकि कांस्टिटूशन स्सिटी के पसि बताएगा एडियल्स बताया त्यानी pro थे ये अगर मैं सामने मिररर देख रहा हूं बता रहा है अगर यह मेरे फीचर नहीं बता रहा है यह यानि कि मैं नहीं यह कोई और अगर यह कुछ और बता रहा है तो यह मैं नहीं हूँ अगर मुझे ही इसको बताना है यह आईना मुझे ही दिखा रहा है तो इसमें मेरे सारे feature होने चाहिए तो जो constitution है वो society का एक तरह से आईना होता है जैसी society है वैसा ही constitution में दिखाई देगा ठीक है अगर change है तो क्या होगा कुछ ना कुछ तकरार होगी और change होना पड़ेगा तो society को या constitutive rules को ताकि दोनों फिर से एक हो ठीक है तो यह चीज़ आपको समझ में आयोगी एक aspect हमने पढ़ा दूसरा aspect भी पढ़ लेते हैं second important purpose क्या है मेरे इसाब से यह ज़्यादा लंबा lecture हो जाएगा तो हम इस class को यहीं खतम करते हैं इस second aspect को second purpose को हम next class में पढ़ेंगे और आज के लिए मैं आशा करता हूँ कि जो जो आपको पढ़ाय गया है बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा और ऐसे ही आपके इस दौर को इस पढ़ाई पढ़ाई का जो दौर है ऐसे खूब सुरत बनाने के लिए आगे फिर से lecture आते रहेंगे आज के लिए विदा लेते हैं thank you